Hello friends, welcome to learn services, this is RamSoni. आज हम डिस्कस कर रहे हैं MPPSC 2021 में आने वाली वैकेंसीज के बारे में। अकॉर्डिंग टू मध्य प्रदेश psc के जो ओएसडी साहब हैं उनका कहना यह है कि 300 से अधिक पदों के लिए MPPSC 2021 होने की पॉसिबिलिटी है और यहां पर जो विभिन्न डिपार्टमेंट्स हैं वहां से वैकेंसीज MPPSC मंगाई गई हैं। आने वाले दिनों में शायद वैकेंसीज ऐड भी हो सकती हैं, लेकिन एज ऑफ नो 300 के अप्रॉक्स पदों के लिए MPPSC notification आने की पॉसिबिलिटी है। जहां तक कि नोटिफिकेशन कब तक आएगा, तो नोटिफिकेशन आने के लिए उन्होंने बोला है कि MPPSC का नोटिफिकेशन 25 दिसंबर से लेकर 30 दिसंबर के बीच में आ सकता है। तो ये नोटिफिकेशन आने की as of now expected date बताई जा रही है। तो आप सभी लोग तैयारी में जुट जाएं, चूंकि इसका एग्जाम जो है 24 अप्रैल को होने वाला है और 24 अप्रैल अब ज़्यादा टाइम नहीं है। आपके पास प्रॉपर syllabus कंप्लीट करना भी है और उसके बाद उसको रिवाइज करना है, तो आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है। अकॉर्डिंग टू डिफरेंट पेपर्स, बहुत सारे पेपर्स ने इसको इन्फॉर्मेशन दिखाई भी है। यदि आप इसमें देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है कि 300 से अधिक पदों के लिए होगी 2021 की राष्ट्रीय परीक्षा। psc ने पद बढ़ाने के लिए विभागों को दिया 25 दिसंबर तक का समय। तो आज 20 दिसंबर है, तो ले दे के देखा जाए तो 5 दिन का टाइम और भी है, तो 5 दिन वेट कर लेते हैं। इंदौर से ये न्यूज है, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने इस साल के राष्ट्रीय परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी है। अब तक अलग अलग विभागों से 300 से ज्यादा पद के मांग पत्र psc को मिल चुके हैं। 25 दिसंबर तक विभाग पद बढ़ाने के लिए साथ ही नए पद की जानकारी भी भेज सकेंगे। प्रदेश में ओबीसी आरक्षण को चुनौती देने वाली याचिका लंबित होने के कारण राज्य सेवा परीक्षा 2019 के मुख्य और 2020 की प्रारंभिक परीक्षा के नतीजे जारी नहीं हो पा रहे हैं। कोर्ट के फैसले में हो रही देरी के कारण psc ने विधिक राय के आधार पर ये नतीजे जारी करने की घोषणा की, लेकिन अब तक विधिक राय नहीं मिल पाई है। इसे लेकर psc ने स्मरण पत्र भेजा है। इस बीच अब 2021 की राष्ट्रीय परीक्षा की अधिसूचना जारी करने की तैयारी हो चुकी है। psc से मिली जानकारी के अनुसार अब तक अलग अलग विभागों से 300 से अधिक पदों पर भर्ती के लिए मांग पत्र मिल चुका है। इनमें डिप्टी कलेक्टर, डीएसपी, आबकारी, वित्त नियंत्रक आदि के पद शामिल हैं। पदों में संशोधन के लिए या पदों की संख्या में इजाफा के लिए सभी विभागों से भी संपर्क किया जा रहा है। 2021 की राष्ट्रीय परीक्षा की अधिसूचना 25 से 30 दिसंबर के बीच जारी होने की उम्मीद जताई जा रही है। तो ये बोला गया है डॉक्टर रविंद्र पंचभाई जो कि ओएसडी हैं mppsc के, इनका कहना यह है कि 2019 और 2020 की राष्ट्रीय परीक्षाओं के नतीजे विधिक राय के आधार पर ही जारी किए जाएंगे। 2021 की राष्ट्रीय परीक्षा के लिए करीब 300 पदों के मांग पत्र मिल चुके हैं। अब तक मिले मांग पत्र के आधार पर भी परीक्षा की घोषणा की जा सकती है। मतलब आपको with in five to six days आपको नोटिफिकेशन मिलने की पॉसिबिलिटी है। और एग्जाम जैसे कि आप जानते हैं 2021 prelims होगा आपका 24 अप्रैल 2022 में। तो आपके पास जो टाइम है उसके हिसाब से आपको प्रॉपर तरीके से तैयारी में जुड़ जाना चाहिए। मतलब ले दे कि आपके पास 4 महीने का टाइम है और इस 4 महीने में आपको ना सिर्फ syllabus कंप्लीट करना है बल्कि syllabus कंप्लीट करने के साथ में प्रॉपर तरीके से आपको रिवाइज करना है। क्योंकि देखिए syllabus कंप्लीट करना पर्याप्त नहीं है, चीज़ों को अपने दिमाग में रिटेन करना, रिटेन करना का मतलब यह है कि अपने माइंड में स्थायी बनाए रखना जरूरी है और उसके लिए आपको प्रॉपर तरीके से रिवीजन करना होगा। लेकिन साथ में आपको प्रॉपर तरीके से आपको प्रैक्टिस भी करनी होगी। प्रैक्टिस का मतलब है एमसीक्यू प्रैक्टिस करनी होगी। आपके एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए आपको नोटिफिकेशन आने के ठीक बाद हम लोग प्रॉपर तरीके से एटलीस्ट दो क्लासेस जो हैं आप लोग के लिए चलाएंगे, जिससे आपको चीज़ें रिवीजन करने में आसानी होगी और साथ में आपका प्रैक्टिस भी कराया जाएगा। तो ये कुछ रही इन्फॉर्मेशन हमारी तरफ से। लेकिन यदि आप MPPSC mains की तैयारी कर रहे हैं तो MPPSC mains के लिए भी हमारे लिए प्रॉपर तरीके से हमारे प्लेटफॉर्म में आंसर राइटिंग सेशन चालू किया गया है। वो शाम को चार बजे होता है। आप उस आंसर राइटिंग सेशन को जरूर ज्वाइन करें, उससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। इन केस आपको आंसर राइटिंग करना मुश्किल लगता है तो आप उस क्लास में जरूर आएँ, उससे आपको पता चलेगा कि आंसर राइटिंग करना इतना मुश्किल काम नहीं है। उसको स्टार्ट करना थोड़ा डिफिकल्ट मैं नहीं कह रहा हूं कि नहीं है, लेकिन डेफिनेटली इतना मुश्किल नहीं जितना आप सोचते हैं। तो आप आंसर राइटिंग क्लास को आप जरूर ज्वाइन करें, उससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। आप राम सोनी MPPSC नाम का Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पे हमारे सभी क्लासेस की इंफॉर्मेशन शेयर की आती हैं, तो एक तो आप इसके माध्यम से आप हमसे जुड़ सकते हैं। लेकिन यदि आप खुद भी आंसर राइटिंग क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं, आप खुद भी आंसर राइटिंग करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप learn services mains नाम का Telegram Group है। इस ग्रुप में प्रॉपर तरीके से एक्सक्लूसिव तरीके से आंसर राइटिंग के लिए बनाया गया है, तो वहां पे भी आप भी खुद भी आंसर भेज सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको कहूंगा कि शाम को चार बजे क्लास एक बार जरूर देखिए, उसके बाद में आप उस आंसर राइटिंग सेशन को ज्वाइन करिए, उससे आपको बहुत सारा बेनिफिट मिलेगा। तो ये रहा डिस्कशन हमारा इस टॉपिक में। डिस्कशन को यहीं से वाइंड अप करते हैं, मुलाकात करते हैं आप लोगों से फिर। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अपनी पढ़ाई को प्रॉपर कंटिन्यूटी बनाए रखिए। यदि आपकी पढ़ाई का रूटीन अभी बना नहीं है तो रूटीन बनाने की कोशिश करिए। बीस पच्चीस दिन जब लगातार आप पढ़ाई करेंगे किसी पर्टिकुलर टाइम पे, तो फिर आपकी हैबिट में आ जाएगा, फिर आपको पढ़ने में ज़्यादा मुश्किल नहीं लगेगा। इसलिए मेरा सजेशन आप लोगों से ये है कि अपनी जो स्टडीज़ हैं उसको प्रॉपर तरीके से कंटिन्यूटी बनाइए, क्योंकि कंटिन्यूटी से ही रिजल्ट प्रोड्यूस होते हैं। कई बार कम मेहनत करने से भी यदि आपके अंदर कंसिस्टेंसी है तो कम मेहनत से भी रिजल्ट अच्छा निकल आता है। लेकिन यदि आपके अंदर कंसिस्टेंसी नहीं है तो आप बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं और दो चार दिन मेहनत नहीं करते हैं तो वो फिर लास्ट में उसका रिजल्ट इतना अच्छा नहीं निकलता। इसलिए अपनी पढ़ाई में कंसिस्टेंसी जरूर बनाए रखें, कंसिस्टेंसी से बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो चलिए मुलाकात करते हैं आप लोग फिर, तब तक के लिए bye bye, take care, have wonderful day ahead, keep forward and thank you so much to all for take care, thanks so much.